हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आज के दिन न्यू वीडियो में। आज का जो डेट है twenty eight eleven two thousand twenty है इंडिया में। अब यहाँ पे तो फिलहाल ट्वेंटी सेवन ही है। आज जो मैं स्टॉक के बारे में बोलूँगा वो स्टॉक स्टॉक का नाम है Cholamandalam. Cholamandalam स्टॉक के बारे में मैंने पहले भी कुछ लेवल पे रिकमेंड किया था, बताया था कि कौन से लेवल्स दिख सकते हैं, वो लेवल क्रॉस हो चुका है और थोड़े दिन पहले शायद मैंने बोला भी था ट्रेल करो स्टॉप लॉस। तो अब जिस किसी ने Cholamandalam स्टॉक रखा है उसको क्या पॉसिबिलिटीज़ है, रेजिस्टेंस क्या सपोर्ट है और क्या पॉसिबल टारगेट देखने वाले हैं, ये सब इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो के आगे बढ़ने के पहले एक चीज़ याद रख लेना, मेरे जो भी वीडियोस बनते हैं वो सब एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, इसमें कोई बाई या तो इसमें कोई सेल का कोई रिकमेंडेशन इसमें नहीं है, ठीक है। तो जो रेगुलर देखते हैं उनको पता है कि कोई बाई या कोई सेल इसमें नहीं होता है, आप जो भी करोगे आपका सब रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने एरो दिया है एट जुलाई 2020 के आसपास, वो तारीख था जो मैंने वीडियो लास्ट अपलोड किया था, जब क्लोजिंग प्राइस था 205 और मैंने कुछ टारगेट बोले थे इसमें, अभी डेली में ही है। तो ये मैंने ये एक ट्रेंड लाइन था तभी 270 से लेकर 75 के आसपास था। तो आप देख सकते हो ये जो ट्रेंड लाइन जैसे होते हैं ना, ये ट्रेंड लाइन जो टेढ़े आड़े मेढ़े है, वो जैसे जैसे आगे जाते हैं ना वैसे वैसे उसका रेंज चेंज होता है। तो एनीवे Cholamandalam ने वो टारगेट पूरा अचीव कर लिया है। तो अब क्या है क्या नहीं है नए चार्ट नए में मैं वो दिखाऊंगा आपको थोड़ी देर में। तो अभी का जो टाइम फ्रेम है आपके सामने डेली है, यहाँ पे आपको दिखा होगा प्राइस ब्रैकेट वगैरह सब है, जैसा पहले किसी ने रिक्वेस्ट किया था। मैं वीडियो के आगे बढ़ने के पहले कुछ चीज़ दिखाना चाहता हूँ, इसमें आरएसआई के बारे में दिखाना चाहता हूँ। वॉल्यूम निकाल देता हूँ तभी आपको समझेगा। आप देखो आरएसआई इसमें कैसा है। अभी नॉर्मली मैं जो भी करता हूँ तो पहले भी बता चुका हूँ कि मेरे जो भी है वो ट्रेंड लाइन पे आने के बाद ही चेंज होते हैं आरएसआई और मैक। बट इसमें एक एग्जांपल दिखाना कि जब भी, भी आरएसआई जाता है सेवेंटीज़ के ऊपर, तो आप ये आपको दिख रहा है यहाँ पे, आप ये डॉटेड लाइन है ना, आप देखिए ये है सेकेंड नवंबर से लेके, सेकेंड नवंबर को लेवल क्या था 294, 294 से लेके अभी जो रिसेंट हाई है यहाँ पे जो लास्ट का कैंडल है 27 को, वो है 394। तो कितना का अपमूव दिया है, हंड्रेड रुपीज़ का अपमूव दिया है, राइट, 294 से। अगर आप आरएसआई देखोगे यहाँ पे तो आरएसआई कैसा होता है इसमें देख लीजिए, एक मिनट में दिखाता हूँ। तो ये उन लोगों के लिए है कि मतलब है ना वो जाते आगे पीछे वैसा नहीं होता है। आप देखिए यहाँ पे ये आर एस आई दिख रहा है यहाँ पे R S I R S I ऊपर जाता है, बाद में सेटल होता है, ऊपर जाता है, सेटल होता है, ऊपर जाता है, सेटल होता है, ऐसा है। अगर आर एस आई के हम देखने गए पूरा इसका, तो आर एस आई इसके पहले ऐसा नहीं किया इसने। हाँ एक मिनट, मैं ना थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ। ये आर एस आई देख रहे हैं, जो भी कोई अगर वीडियो स्किप किया रहेगा तो उसको समझेगा नहीं कि कहाँ पे आ गए हम। तो बस मैंने स्किप इसलिए मत कीजिए, आपको पूरा समझेगा आर एस आई। ये दिख रहा है आर एस आई यहाँ पे भी कुछ चला था, और ये जो प्रीवियस आर एस आई था यहाँ पे जो 77 था, और यहाँ पे आर एस आई है ये 2016 का जो आर एस आई है 83 के आसपास जो मुझे दिख रहा है। मैं इसको और भी देख सकता हूँ, बट एनीवे बस मुझे एक क्लियर एग्जांपल दिखाना था कि आर एस आई पे जाओगे तो ऐसा नहीं कि ओवरबॉट होता है, ओवरसोल्ड होता है। जैसे कि ओवरसोल्ड में चले जाता है, फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देखिए आर एस आई के यहाँ पे भी परफेक्ट एग्जांपल है। अब दिख रहा है यहाँ पे ये ओवरसोल्ड है, राइट। तो ओवरसोल्ड होने के बाद ये तो इसने तो परफेक्ट काम कर दिया अपना, आर एस आई ओवरसोल्ड होने के बाद लेके गया है, बट अभी ओवरबॉट के आसपास है ऑलरेडी। जो आज का आर एस आई है 81 के आसपास, तो अब ये कैसा है क्या है, पॉसिबिलिटीज़ है ये नीचे आना या तो नहीं आना, डिपेंड। बट इसमें थोड़ा सा ड्यू लग रहा है मुझे, और उसका पॉसिबल क्या है टारगेट, वो सब जो भी कोई स्किप कर रहा होगा फिर उसके लिए सॉरी। तो जिस किसने भी स्टॉक ये बाई किया है, या तो जिस किसी ने ये वीडियो देखने के बाद, या तो जो भी डिप में बाई किया है, आपको स्टॉप लॉस यहाँ पे रखना है। यहाँ पे स्टॉप लॉस है थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है। अब ये डीप क्यों, क्या, कैसे, जितना लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करोगे आपको, जैसे कि मैंने इसके पहले भी कुछ मैंने स्टॉक के बारे में रिसेंट लास्ट मैंने बताया था, स्टॉक कौन सा स्टॉक जिसमें मैंने स्टॉप लॉस हिट होने के बाद वो गया था, क्या नाम था स्टॉक का, और स्टॉक के बारे में मैंने कुछ जो देखे थे उसने उसको उसको पता रहेगा, मैंने लास्ट में कुछ स्टॉक के बारे में बताया था, वो स्टॉक कौन से बेसिस पे, हम्म, शायद वो स्टॉक के नाम था मैक्स फाइनेंशियल। जैसा कि लास्ट का वीडियो है यहाँ पे दिख रहा है आपको ट्वेंटी टू इलेवन के दिन में बताया था कि जो भी कोई लॉन्ग टर्म होल्ड रखते हैं वो कौन से बेसिस पे होल्ड रखना है, क्या है, कैसे है, कितने पेशेंसली होल्ड रख सकते हो। जिस किसने भी मिस किया रहेगा वीडियो देख लेना, काफ़ी कम लोग ने व्यू किया, बट ये स्टॉक आने वाले दिनों में परफॉर्म करने का पूरा चांसेस है, तो देख लीजिए। तो एनीवे, तो जैसा कि मैं आपको स्टॉपलॉस बताया वो स्टॉपलॉस रखिए Cholamandalam में, ओके। अभी मैं उसको, मैं आपको कुछ और बताने वाला हूँ इसमें। ये है वीकली टाइम फ्रेम आपके सामने, वीकली दिख रहा है आपको, ये ट्रेंड लाइन, ये ट्रेंड लाइन को भी मैं डार्क करने जा रहा हूँ, तो फिर से जिसने भी किसने स्किप किया, स्किप किया रहेगा तो फिर उसमें कुछ नहीं कर सकते। तो ये जो ट्रेंड लाइन दिख रहा है आपको, यहाँ पे ट्रेंड लाइन में जोड़ूंगा इसके पहले, मेरा प्रीवियस वीडियो में भी यही ट्रेंड लाइन था। तो यहाँ पे दिख रहा है आपको टॉप थे, ये, ये टॉप था 350, 350 और यहाँ पे भी टॉप था 350। तो तीन वीकली टॉप 350 Cholamandalam ने क्रॉस किया है। शायद इस वीडियो में मेरा वॉइस लो हो सकता है, पता नहीं, मैं पूरा सेट कर दिया हूँ पर कुछ पता नहीं कैसे क्या है।
तो साढ़े तीन सौ रुपये का जो इंपॉर्टेंट टॉप था वो टॉप ब्रेक कर चुका है Cholamandalam में। और जो मैंने स्टॉपलॉस बोला है, अगर वो स्टॉपलॉस आप जिस किसी को कैरी करना है कर सकते हो। अगर हम मंथली में देखने गए तो मंथली में भी आपको दिख रहा है आर एस आई, फिर से ये दिख रहा है मंथली में, जो इसके पहले डेली में दिखाया था वो आर एस आई। तो आप दिख रहा है यहाँ पे भी मंथली में भी ये गया है 83 के आसपास और मंथली में अभी आर एस आई 78 है। तो मंथली के आर एस आई पूरा बाकी है, पूरा इन द सेंस इसके पहले मंथली में आर एस आई 83 के आसपास गया था। ये मेरा पुराना चार्ट है, जिस किसी ने देखा रहेगा पुराना वीडियो उसको पता रहेगा। तो मैं एक बार टॉप गिना गिना देता हूँ आपको। ये दिख रहा है यहाँ पे ये टॉप था 2009, एक रैंडमली ड्रॉन लाइन है जो मेरे काफ़ी चार्ट में चले हैं ऐसे। तो बस कैसे कि मैंने ये रिवर्सल यहाँ पे तो कुछ हुआ नहीं था 2009 में, जो हाई था उसका पाँच रुपया उसमें कुछ बना ही नहीं, बट यहाँ पे जो टॉप बने थे साढ़े तीन सौ रुपये से जो स्टॉक ये नीचे गया है यहाँ पे, जो ट्रिपल बॉटम बना है मंथली में, दिख रहा है आपको यहाँ पे ट्रिपल बॉटम, जिसको मैंने पहले के वीडियो में भी शायद बताया होगा, आप देख लेना यहाँ पे। तो अब पॉसिबल क्या है, जो मैंने आपको स्टॉपलॉस बताना था वो तो स्टॉपलॉस देख लिया आपने, ठीक है। अभी आपको पॉसिबल क्या है, आर एस ये जो टॉप दिख रहा है यहाँ पे, ये जो ट्रेंड लाइन जो डार्क किया था वो ट्रेंड लाइन का टॉप है यहाँ पे four hundred and thirty six rupees और अभी का क्लोजिंग प्राइस है three hundred and eighty eight rupees seventy पैसे। तो पॉसिबल है पूरा Cholamandalam का जाने का, क्योंकि मंथली में भी ओवरऑल आर एस आई पूरा बाकी है, ठीक है। जैसा कि मैं आपको बताया 78 चल रहा है मंथली में और 83 के आसपास गया है। और डेली में भी आपको मैं दिखाया स्टार्टिंग में R S I, R S I reading इसलिए दिखाया कि जो भी कोई नए हैं टेक्निकल में अगर वो देखते हैं आर एस आई और आर एस आई के बेस पे ट्रेड करते हैं तो ज़रा ध्यान रख लेना। इसके पहले के वीडियो में भी बोला हूँ कि आर एस आई और मैक वो एक लैगिंग इंडिकेटर्स है। आपका इंपॉर्टेंट आपको ये देखना है कि आपको कौन से इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे मिलता है, कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आप स्टॉक लेते हो। तो ये ओवरऑल पॉसिबिलिटीज़ है इसका जाना। और आपको मैंने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बता दिया। आपको वीडियो एंड होने के पहले आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये वीकली चार्ट है, दिख रहा है। अगर ये सब सही चला, फॉर एग्जांपल, एग्जांपल नहीं, अगर ये सब सही चला, ये दिख रहा है आपको जो मैंने स्टॉप लॉस डीप क्यों बताया था, जैसे कि मैंने मंथली जो ये बताया था ना वो इंपॉर्टेंट है, इसके आप जिस किसी ने नोटिस किया रहेगा उसके लिए। अगर ये सब, अगर वो रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो इसका टारगेट होना है एक सौ चालीस रुपये से लेके साढ़े तीन सौ रुपये, मतलब दो सौ रुपये जाना है। तो साढ़े पाँच सौ भी पूरा पॉसिबल है जाने का, पाँच सौ से लेके साढ़े पाँच सौ के आसपास पूरा पॉसिबल है जाने का इसका। बट इसके पहले जो मैंने आपको मंथली में ये जो ट्रेंड लाइन बताया था, ये ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट है। इसके पहले मैंने लेवल्स बता दिया हूँ। जिस किसी ने ये स्टॉक बाई किया है कौन से बेसिस पे, ये वीडियो के बेस पे, या तो आप अपना ड्यू डिलीजेंस करके, या तो आप अपना जो भी है आप जो भी ट्रैक करते हो वो बेसिस पे। तो इस वीडियो में हमने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बता दिया है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या है और पॉसिबल क्या रेजिस्टेंस दिख रहा है। इसमें आर एस आई का रीडिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आर एस आई इसमें प्रॉपर कर रहा है, ओवर बॉट ओवर सोल्ड तो अभी तक कुछ दिख नहीं रहा है। जब सॉरी ओवर सोल्ड में गया था तो प्रॉपर बाउंस बैक दिया था। तो जिस किसी ने होल्ड रखा हो उसके लिए ये है। और जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आपको ऐसा लगा किसी दोस्त के साथ शेयर करना है तो आप शेयर भी कर सकते हो।
और ये ओवरऑल मेरा डिस्क्लेमर है वीडियो के एंड में, ठीक है। तो ये लेने के पहले, जो भी करने के पहले एक बार डिस्क्लेमर ज़रूर देख लेना। Thank you.